नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे AWPL में new updates for physical KYC. Physical KYC में AWPL में क्या अपडेट्स हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, आज के सेशन के माध्यम से हम बताएंगे आपको KYC kya hota hai, AWPL company द्वारा Physical KYC में कौन-कौन से बड़े बदलाव किए गए हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं Kyc kya hai. KYC का मतलब नो योर कस्टमर होता है। KYC दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑनलाइन KYC और दूसरा होता है Physical KYC। ऑनलाइन KYC में आपके द्वारा दिए गए डॉक्यूमेंट्स जैसे Aadhaar card, voter ID, PAN card, bank account, ये सारे ऑनलाइन रूप से वेरीफाई होते हैं और वेरीफाई होने के बाद सक्सेसफुली का मैसेज आ जाता है। इसके अलावा कंपनी में Physical KYC भी होता है। Physical KYC का मतलब हुआ भौतिक रूप से सत्यापन। इस सत्यापन के दौरान कंपनी में फॉर्म भरते समय जो भी आप ऑनलाइन डाटा दिए हैं उसको फिजिकल रूप से कंपनी को भेजना, ये डाटा आप उसको कुरियर करके, स्पीड पोस्ट करके भेज सकते हैं। दोस्तों, AWPL company में दोनों प्रकार के KYC अनिवार्य हैं। AWPL company द्वारा Physical KYC के संबंध में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है, जो निम्न प्रकार से है। KYC अपडेशन से संबंधित कोई भी रिमार्क्स अब डायरेक्ट सेलर अपने लॉगिन पैनल पर स्वयं चेक कर सकता है। इसके लिए कंपनी में ईमेल भेजने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सभी डायरेक्ट सेलर अपने एग्रीमेंट और KYC डॉक्यूमेंट्स की कॉपी पर सिग्नेचर करने हैं और सिग्नेचर करके कंपनी के हेड ऑफिस में जमा करवाने हैं। ये सिग्नेचर सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए और भेजने का माध्यम कुरियर, स्पीड पोस्ट या बाय हैंड हो सकता है। यदि आपका Physical KYC हेड ऑफिस में रिसीव हो गया है तो रिसीव होने के 24 आवर्स या 48 आवर्स के अंदर में आपका Physical KYC update हो जाएगा। इसके अलावा प्रत्येक डायरेक्ट सेलर को अपना खुद का लॉगिन पैनल खोलकर अपने KYC स्टेटस को बार-बार चेक करना होगा। यदि कंपनी द्वारा किसी का KYC रिजेक्ट किया जाता है तो इस कंडीशन में उसको लॉगिन पैनल के डैशबोर्ड पर जाकर रिमार्क्स देखना है, जो कि रिमार्क्स शो होंगे, जिस वजह से KYC अप्रूव नहीं हुआ है वो सारा कारण उसको पता चल जाएगा। डायरेक्ट सेलर रिमार्क्स के अनुसार जो भी कमी उसके ऑनलाइन फॉर्म भरते समय या अटैचमेंट के समय जो भी कमी हुई है उसको दोबारा अपलोड कर देना है और उसके अनुसार आपका KYC अप्रूव कर दिया जाएगा।
यदि कंपनी ने दिए गए डॉक्यूमेंट्स के अनुसार किसी भी आईडी का Physical KYC अप्रूव किया है तो डायरेक्ट सेलर को पैनल में दिखाई देने वाले सभी जानकारी को ठीक से जांचना है और जांचने के बाद जानकारी यदि सही है तो वेरीफाई के बटन को दबाकर Physical KYC को वेरीफाइड कर देना होता है। और यदि सेलर के पैनल में दर्शाई गई जानकारी गलत पाई जाती है तो वो उसे डिनाई वेरिफिकेशन के बटन को दबाकर उसे रद्द कर सकता है। कंपनी के अधिकारी उस डायरेक्ट सेलर के Physical KYC डॉक्यूमेंट की फिर से जांच करेंगे और यदि दर्शाई गई जानकारी Physical KYC से मिलती है तो उसको अप्रूव कर देंगे। इसके अलावा कंपनी द्वारा केवाईसी अप्रूव होने के बाद भी जब तक डायरेक्ट सेलर अपने लॉगिन पैनल से वेरिफिकेशन को कंफर्म नहीं करते हैं, तब तक केवाईसी कंप्लीट नहीं मानी जाती है। तो दोस्तों, आज के सेशन में हमने जाना कि Kyc kya hai, कितने प्रकार की होती है, कौन-कौन सी केवाईसी है, AWPL कंपनी में कौन-कौन सी केवाईसी अनिवार्य हैं, AWPL कंपनी द्वारा Physical KYC में कौन-कौन से बड़े बदलाव किए गए हैं तथा वो केवाईसी हम कैसे करेंगे, ये सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से जानें। तो आई होप दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं इसी तरह की जानकारी के साथ नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।